तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस तरीके एक शीट बना लेंगे, इसमें एक तरफ हम सारे topics लिख लेंगे, अराउंड 28 29 topics होंगे, मतलब हेलो एवरीवन, तो स्टार्ट करते हैं आज के video. मेरा नाम है अक्षय एंड आप मुझसे बहुत समय से PHYSICS पढ़ रहे हैं, I know. And जो हमारे नए बच्चे हैं इस चैनल पे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत अच्छे PHYSICS के videos आपके लिए आते हैं। तो आज की video यार बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस पे डिपेंड कर रही है। एक्चुअली में बहुत बच्चे मुझे अब मैसेज कर रहे हैं इस पैनिक टाइम में कि सर ऐसी कौन सी STRATEGY है जो हम फॉलो करें तो हम एकदम से जीरो से हीरो बन जाएंगे। मतलब उनका मतलब है कि सर कोई ऐसी ट्रिक दे दीजिए जिससे हम हंड्रेड प्लस स्कोर कर दें NEET में। तो यार देखो, सबसे पहली बात, ऐसी कोई भी ट्रिक एग्जिस्ट नहीं करती है, और आपको लगता है अगर ऐसी कोई ट्रिक एग्जिस्ट करती है तो ये video तो डेफिनेटली आपके लिए नहीं है। देखो यार, बड़ी सिंपल सी बात है, सक्सेस अगर आपको किसी भी एग्जाम या लाइफ के किसी भी टास्क में चाहिए तो उसके दो ही फंडे होते हैं, बहुत सिंपल दो फंडे होते हैं। एक होते हैं राइटियस एफर्ट और एक होती है सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन। अगर राइटियस एफर्ट है और ऑर्गेनाइजेशन नहीं है तो भी वो वेस्ट ऑफ टाइम है, और अगर सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन है लेकिन एफर्ट ही नहीं पता राइट कौन से करने हैं तो भी वेस्ट ऑफ टाइम है। तो कॉन्टेक्स्ट सेट करने के लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमारे पास है यार, महाभारत की स्टोरी हम सभी ने सुनी है, हम सभी को पता है। ऑल्दो एक माइथोलॉजिकल स्टोरी है, लेकिन बहुत बड़ी लर्निंग वहां से मिलती है कि यार सोचो, आउट नंबर पांडवास सिर्फ पांच थे, there were only five Pandavas and hundred Kauravas, और वो आउट नंबर कर रहे थे एक तरीके से, they were less in number and then also they defeated Kauravas because both had their right efforts but Pandavas have the right strategy. Although उनके पास कृष्ण जी थे, लेकिन ऐसा आप खुद देखेंगे कि उन्होंने डायरेक्टली कोई भी चीज नहीं की थी, जो भी किया वो पांडवास ने किया, मतलब the right strategy being followed. तो अगर मैं आपको कोई STRATEGY बना रहा हूं तो फॉलो करने वाले आप लोग हैं। अगर तो डिस्कस करते हैं हमारी STRATEGY. तो देखो यार, हमारा एग्जाम एक लड़ाई की तरह है ना, कि एक वॉर की तरह है, क्योंकि देखो आपका तो लाइफ का सबसे बड़ा जो वॉर है वो यही है, और ये कोरोना के सिचुएशन में तो वो एक्चुअली में वॉर की तरह सीम हो रहा है। किसी भी फाइट को जीतने के यार चार ही पिलर होते हैं, what to fight, how to fight, how to assess your battle and what are the precautions to be kept. तो ये चार बातें हम अपने एग्जाम में कैसे लगाएंगे, what to study, how to study, how to assess our study and what are the precautions we need to keep. तो सबसे पहली बात, what to study. देखिए सबसे पहला काम ये समझ आना चाहिए अगले दस से बारह दिनों में कि यार हमें पढ़ना क्या है एग्जैक्टली, मतलब हम क्या पढ़ें, हम NCERT उठाएं, हम कॉन्सेप्ट उठाएं, हम प्रॉब्लम्स करें, हम पास्ट ईयर करें, क्या करें, बहुत सारी चीजें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस तरीके एक शीट बना लेंगे, इसमें एक तरफ हम सारे topics लिख लेंगे, अराउंड 28 29 topics होंगे, मतलब चैप्टर्स होंगे, एंड हम एक सेकंड एंड थर्ड कॉलम और बनाएंगे। सेकंड कॉलम में हम क्या करेंगे बेटा, किसी भी यूट्यूब पे मत जाना, गूगल पे जाना, सर्च करना वेटेज, या आपकी कोई भी बुक होगी उसमें वेटेज दिया होगा NEET के बारे में, उस वेटेज के हिसाब से आप वेटेज लिख लेना, percentage wise predicted possible weightage, ठीक है, बेस्ट प्रोबेबिलिटी वेटेज की दे दी जाती है। एंड उसके साइड वाले में आप अपने हिसाब से इस तरीके से लिखना कि भाई इजी मीडियम डिफिकल्ट आपको कौन सा टॉपिक लगता है, मतलब कौन सा टॉपिक आपको इजी लगता है आपके हिसाब से ना, वो relative to everyone is different, मतलब it is not generic, it is relative to everyone.
आपने वो लिख लिया, देन दी बेस्ट पॉसिबल आपको कॉम्बिनेशन ढूंढने हैं कि भाई जो सबसे ज्यादा एवरेज रखता है एंड जो इजी भी है, ये टॉपिक आपका टॉप नॉच टॉपिक होना चाहिए, इसको आप पहले मेहनत करेंगे, इसको आप पहले पढ़ेंगे। Then easy and medium, then easy and difficult. अब ध्यान समझना, जहां डिफिकल्ट है और जहां वेटेज कम है, ध्यान समझना, जहां वेटेज कम है एंड जहां पे डिफिकल्टी, ये तो आपकी सबसे बुरी क्वालिटी हो गई, लेकिन इन दोनों में से भी कोई आ रहा है उसको सबसे लो रखेंगे। मतलब अगर डिफिकल्ट है तो उसको भी प्रायोरिटी में सबसे लो, वेटेज कम है उसको भी प्रायोरिटी में, हो सकता है वेटेज कम है लेकिन ईजी है, लेकिन प्रायोरिटी में सबसे नीचे रखेंगे। बात समझ आ रही है? इस तरीके से पहले तो अपने टॉपिक अगले दस दिन के लिए बांट लेंगे। हमने स्ट्रैटेजी इसलिए बनाई क्योंकि हमें समझ आया इस तरीके से हमने टॉपिक को क्यों चूज किया, मतलब व्हाट टू स्टडी में हमने इन चीजों को क्यों रखा, क्योंकि हमें पता है कि यार हमें ये समझना है कि आज तक हमने जो पढ़ना था खुद के हिसाब से पढ़ लिया, लेकिन अब हमें एग्जाम क्या एक्सपेक्ट कर रहा है वो भी समझना होगा। एंड एग्जाम जो एक्सपेक्ट कर रहा है आपसे, हो सकता है आप उस जगह पर मेहनत नहीं कर रहे हैं इसलिए आप लैग कर रहे हैं पिछले एक से दो सालों में, ठीक है। Now how to study, how to study का देखो यार कोई गोल्डन रूल नहीं होता, there is no golden rule of how to studying, because देखो हर बच्चे का उठने और सोने का टाइम अलग होता है, हर बच्चे का आ, अच्छा सब्जेक्ट अलग होता है, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में भी हर बच्चे का स्ट्रॉन्ग टॉपिक अलग होता है, तो there are different permutation combination जो हर बच्चों पर डिपेंड करती हैं। तो सबसे गलत मिथ जो क्रिएटेड है वो है उठने का गोल्डन रूल कि भाई आप सुबह जल्दी उठेंगे और उसके बाद ये सब्जेक्ट फॉर सो कोई भी सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो आपका बहुत अच्छा स्ट्रेंथनिंग आएगा। ये एक बहुत गलत बात है जो मैंने रियलाइज किया और बहुत बच्चों पे एक्सपेरिमेंट करके उसको देखा है कि यार देखो उठने का तो कोई गोल्डन रूल नहीं है, आप कितना भी ट्राई कर लो, लॉजिकली कितना भी समझ लो, पांच बजे छह बजे सात बजे उठना इज ऑलवेज डिफिकल्ट। अगर आप उठ पा रहे हैं that is very good, that is your sleep cycle. लेकिन एक साइंटिफिक गोल्डन रूल है जिसके बारे में जाके आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं, वो है सोने का गोल्डन रूल। एक्चुअली आप देखो तो इस जनरेशन की सबसे बुरी जो चीज है वो है सोने का time, and that time is a fix for every body clock. Her body clock के लिए ग्यारह से बारह के बीच का जो टाइम है, मतलब रात में ग्यारह बजे से बारह बजे के बीच का जो टाइम है, that is the most favourable time to sleep, because that is the time in which your first sleep cycle starts. आपको पता है कि an average human being takes three to four sleep cycles daily basis पे, इसलिए छह घंटे इज द ऑप्टिमम स्लीप, इसमें आपकी चार साइकिल आराम से खत्म हो जाती हैं। लेकिन होता क्या है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो साइकिल होती है वो होती है आपकी पहली साइकिल, जिसको आप 99.9% टाइम मिस करते हैं। एंड क्या होता है, अगर आप ग्यारह से बारह में नहीं सोचते तो सोते तो जब next sleep cycle will come at 1 PM के बाद। इसलिए आप देखना कभी भी आप ग्यारह से बारह में नहीं सोएंगे तो सीधे एक बजे नींद आएगी, और अगर एक बजे भी नहीं सोए तो अराउंड ढाई से तीन के बीच में नींद आएगी, मतलब आप थर्ड स्लीप साइकिल में पहुंच रहे हैं। ये बहुत बड़ा रीजन है कि आप कभी भी स्नूज नहीं लगाएंगे अलार्म पे। अलार्म पे जो स्नूज बटन होता है ना उसको कभी भी नहीं लगाएंगे, बिकॉज स्नूज से क्या होता है बेटा, जब हम उठते हैं जैसे ही हम स्नूज करके सोते हैं तो then we enter another sleep cycle. And आप कभी भी देखना स्नूज करने का, जब आप उठेंगे, when you get up after putting the snooze button after let's say ten minutes, you will never feel fresh after waking up.
अच्छा, अब उठ तो गए हम, चलिए रात में जल्दी सो गए, अब उठ गए। अब उठने के बाद सब्जेक्ट कौन सा पहले पढ़ना है, याद रखना है सबसे पहली बात कि जब भी आप उठें, उठने के जस्ट बाद कोई भी लॉजिकल या डिफिकल्ट एनालिटिकल सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, जैसे कि NEET वालों के लिए PHYSICS. क्यों नहीं पढ़ना है बेटा? क्योंकि इसको आप खुद एक्सेप्ट करके देखो, आप खुद आराम से जनरलाइज करो कि कितनी दिन ऐसे होते हैं जब आप उठने का सुबह फ्रेश होते हो। बहुत कम प्रोबेबिलिटी है आप उठने के बाद फ्रेश हो गए, और एक एनालिटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फ्रेश माइंड चाहिए। तो the golden rule here also exist is 4 hours. कम से कम साढ़े तीन से चार घंटे बाद उठने के बाद ही आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे उस सब्जेक्ट को जो आपका डिफिकल्ट है। ना इससे लेट ना इससे जल्दी। लेट जाएंगे तो माइंड थक जाएगा और इससे जल्दी आएंगे तो माइंड ऑलरेडी अभी सो रहा है, पूरी तरीके से नहीं उठा है। तो होता क्या है, पहले दो से तीन घंटे में कुछ याद करने का देख लो, थोड़ा याद हुआ थोड़ा नहीं हुआ, बायो को उठा लो, सही रहता है, बेस्ट रहता है। या आप उसमें चले जाओ, केमिस्ट्री में चले जाओ, इनऑर्गेनिक चले जाओ, उसमें क्या होगा ना, उसमें आपको इतनी इफिशियंसी नहीं चाहिए क्योंकि वहां पे चीजों को याद करना है, आज नहीं तो कल याद हो जाएंगे, लेकिन जो समझने वाली चीज है वो तब होनी चाहिए जब माइंड सबसे एक्टिव हो। तो जब उठने के तीन से चार घंटे बाद माइंड बहुत अच्छा एक्टिव होता है, आपने हो सकता है थोड़ा नाश्ता भी कर लिया हो, सुबह का नाश्ता is very important, then you go on to sitting for physics. किसी भी एग्जाम को आप ले लीजिए, अंडर थाउजेंड रैंक लाने वाले, मतलब जो बेस्ट कॉलेज में बैठे होते हैं, गवर्नमेंट सीट पे बैठे होते हैं, उनमें से किसी भी बच्चे के अब सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट में सेवेंटी परसेंट से मार्क्स ज्यादा नहीं होते। तो इसका मतलब सोचो, अगर हम ध्यान से सोचो तो हमारे पास अराउंड ट्वेल्व से थर्टीन क्वेश्चंस हैं छोड़ने के लिए। मतलब अगर हम उनको छोड़ भी देते हैं एग्जाम में या टेंथ क्वेश्चन छोड़ भी देते हैं, या हम अभी से डिसाइड करके जाते हैं कि इन चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे, तो हमारा लोड कितना कम हो जाएगा। एफिशिएंट एंड मैंने फिर बोला self organisation and righteous effort ही आपको आगे ले जाएंगे। अब जल्दी से बात करते हैं हमारे असेसमेंट की। तो असेसमेंट बहुत ही आसान है यार, मैं एक पूरी की पूरी प्रॉपर सीरीज चला रहा हूं जिसमें आप डेली मेरे साथ बैठ के पैंतालीस क्वेश्चन से अपनी स्टडी को चेक कर सकते हैं। जो क्वेश्चन आपको बन रहे हैं उससे आपको कॉन्फिडेंस फील होगा, और जो आपको नहीं बन रहा है वो आप सीख के जाएंगे और आपको पता रहेगा कि अगले दिन किस चैप्टर पर मेहनत करनी है। आप किसी टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, आराम से दे सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा फुल टेस्ट सिर्फ पांच से छह देने हैं अगले दस दिन में, एंड वो दिन के टाइम ही देने। इस तरीके से आपकी असेसमेंट हो जाएगी, क्योंकि असेसमेंट के बिना आप कभी भी बेटा किसी भी वॉर को नहीं जीत सकते, क्योंकि जब तक आपको ये फील नहीं होगा वॉर के थोड़ा सा पहले कि यार इस लड़ाई को मैं जीत सकता हूं, अब एग्जैक्ट नहीं जीत सकता हूं, हंड्रेड परसेंट नहीं पता है, लेकिन ninety nine, ninety seven, ninety eight percent तो पता होना चाहिए ना, तभी आप भाई उस एग्जाम को बहुत अच्छे से क्रैक कर पाएंगे या वो रिजल्ट ला पाएंगे जो आप चाह रहे हैं। लास्ट बात करते हैं प्रिकॉशन के, and last but not the least, this is the most important बात, इसलिए मैंने इसको एंड के लिए रखा क्योंकि ये आप सबसे ज्यादा मिस कर रहे हैं एंड जिस वजह से आपकी बनी बनाई PREPARATION टूट रही है, वो है आपके mental precautions and physical precaution. तो फिजिकल प्रिकॉशन में बेटा ध्यान देना है, सारे लोगों को सैनिटाइजर, मास्क, इन सब चीजों का यूज करना है, क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट इन चीजों पे बहुत ही केयरलेस है, वो अपनी एसओपी निकाल चुके हैं लेकिन उसे वो फॉलो करेगी नहीं करेगी हम नहीं कह सकते। तो अपना ख्याल रखना, अगले चौदह दिन में क्वारंटीन में जाने की नौबत ना आए, कोरोना पॉजिटिव आप ना हो, ट्राई करना, क्योंकि एग्जाम के दिन नहीं तो आपकी बहुत ज्यादा हालत खराब हो सकती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है मेंटल आपके precautions. Mental precautions are avoiding all the distractions which you have already बेटा आप, मैं बार बार कह रहा हूं, मैं इसको क्यों कहता हूं कि अगर आपको मेरा भी कंटेंट रिलेवेंट लगता है तो आप भैया चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं देखें मेरा video. अगर आपको लगता है मेरे PHYSICS के video आपको हेल्प नहीं कर रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप उन चैनल को मेरी रिक्वेस्ट है बिल्कुल ना देखें जो पिछले 20-25 दिनों में इतने सारे video बना चुके हैं, 20-25 video, और आप जाके देखो हर video में वो आएंगे, आधे घंटे सिर्फ यही बताते हैं आपको कि NEET पोस्टपोन नहीं हो रहा है, NEET पोस्टपोन नहीं हो रहा है, NEET पोस्टपोन नहीं हो रहा है, यही बताया उन्होंने अगले पिछले 20 दिन में। मैं कह रहा हूं everyone is effort, although everyone has put effort, but आपको पता है कि यार अपना बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट भी हुआ है और अपनी एक डिसिप्लिन जो चल रही थी वो इस केओस की वजह से जो इतना बड़ा नहीं लग रहा था, शायद हमें नहीं भी होता ये सब तो भी हम एग्जाम तो दे ही देते हैं ना जो अभी देना पड़ रहा है, लेकिन इस वजह से हम बहुत ज्यादा डिसबैलेंस हुए, कहीं कहीं हम थोड़े से इंटरनली रिलैक्स भी हो गए थे कि अरे यार पोस्टपोन हो जाएगा तो 10 दिन और मिल जाएगा, लेकिन देखो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, तो अच्छे से पढ़ाई करना, इन चारों चीजों को अगले 10 से 15 दिन फॉलो करके देखना, and you will surely see अगले 3 से 4 दिनों में कि आपकी बेनिफिट बहुत बड़ी बढ़, you will surely see अगले 3 से 4 दिनों में कि आपका जो एनहांसमेंट हो रहा है आपकी परफॉर्मेंस में एंड PREPARATION में दोनों ही बहुत बड़ा है। तो best of luck for your exam, अच्छे से करिए, मैं बहुत अच्छे अच्छे videos बना रहा हूं, उनको आप देखिए, आप और कहीं फॉलो करते हैं उसे कीजिए, लेकिन डेडिकेशन, डिसिप्लिन एंड अच्छी STRATEGY आपको एग्जाम में सक्सेसफुल बनाएगी। मिलते हैं शाम को 9 बजे।